अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
शेख मेरा सवाल था कि घर बाँधने का आप थोड़ा हकीकत बताइए ना। जैसे हम लोग पहले बरेलवी थे ना, तो हम लोग जो है ना घर के कोना जैसे कोना में काँटी ऐसे करके मारते थे और वहाँ पे ठीक है ना वैसे उसका हकीकत बताइए ना।
हुँ, हुँ। जी, बंदिश करते थे घर की।
हाँ, जी, जी, बंदिश करते थे।
ये हाँ, आ, आ,
तो उसका हकीकत
जी।
इसकी आ, मेरे मेरे इल्म मेरे इल्म की हद तक
बताइए थोड़ा, कि वो करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? पहले
जी, जी, ठीक है, काशिफ़ भाई। जी, शेख।
मेरे इल्म की हद तक इसकी शरीयत के अंदर इसकी कोई हकीकत नहीं है घर बांधने की। शरीयत के अंदर जो चीज वारिद हुई है कि जिस घर के अंदर सूरह बकरा की तिलावत होती है उस घर से जिन और शयातीन दूर भागते हैं, वहां नहीं आते हैं।
जी।
तो अगर आप कुरान की तिलावत कर रहे हैं घर के अंदर तो उसमें जिन और शयातीन नहीं आएंगे इंशाअल्लाह। दूसरी बात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि जब आप घर में दाखिल होते हैं और बिस्मिल्लाह करके दरवाजा बंद करते हैं तो शैतान कहता है कि अब यहां पर हमारा ठिकाना और हमारा गुजारा नहीं है, यहां से चलो। तो इसका मतलब बिस्मिल्लाह करके घर में दाखिल होकर के दरवाजा बंद करने पर भी शैतान आपके घर में नहीं आएगा, आपके घर की बंदिश हो गई। एक और हदीस है कि जब इंसान खाना खाता है और बिस्मिल्लाह करता है तो शैतान कहता है कि अब इस खाने में हमारा कोई हिस्सा नहीं है, हम इसको नहीं खा सकते, तो आपने खाने की बंदिश कर दिया। तो ये सारे तरीके हमारी शरीयत में बताए गए हैं घर को और खाने को और अपने जो है आसपास के माहौल को बंदिश करने का। और वो जो आ, आप बता रहे हैं कि घर के कोनों पर क्या कुछ अमल करते हैं, ऐसी कोई हकीकत नहीं है शरीयत के अंदर।
वो काँटी काँटे ही ठोकते हैं। जी, कील।
नहीं नहीं, कुछ नहीं, बिल्कुल नहीं।